बकाले धान की पर्मुक उबरती हुई समश्या है यह रोग पंजाब, हरियारा, पश्चिवी उत्तर प्रदेश और उत्तराखन जहां बास्मती धान की खेती होती है पर्मुक रूप से देखा जा सकता है यह रोग बीज रोपर्ण से लेकर फसल के परपक्व होने तक बिवन्न अवस्थाओं में दिखाई देता है जिससे फसल और गुलवत्ता दोनों के हानी होती है यह रोग मुख्यता बीज जनीत रोग है परन्तु जो पिसली फसल के अपसेसों में भी इसके रोग कारक जिवित रहते हैं रोग के परमुक लक्षण नर्सरी में दिखाई देता है इसमें पौदा पीला पतला होता है और बाद के अवस्था में रोपाई के पस्षाद ये असाधरन रुप से लंबे पौदों में दोजियां कम बनती है और अगर ये पौदे बाद के अवस्था तक अगर जिवित रहते हैं तो उसमें बालिया नहीं बनती है रोक के दूसरी लक्षन में तल गलन या पद गलन भी है इसमें जो पौधों की जड़े काली हो जाती हैं सर जाती हैं और पौधा जमीन से टूप जाता है और उसके बाद पूरे खेत में पौदे सुखे हुए दिख सकते हैं ऐसे पौदे निश्चित चपों में नहीं होते हैं और पूरे खेत में बिखरे हुए होते हैं किसान भाईयों ये बहुत उपयुक समय है जब आप हस्मती धान में आप लर्सरी तयार करने जा रहे हैं तो इसके लिए आप सबसे पहले बीज पर ध्यान देना है आप विस्वस्मिय शुरोतों से ही बीज खरीदे बीज को नमक पानी के गोल में एक बार निकाल ले इसके लिए आप 20 लीटर पानी में 150 ग्राम नमक को मिला कर गोल बना ले और उसको 15 मिनिट तक उसमें बीज को डाल कर छोड़ दे 15 मिनिट के बाद आप विजो को अच्छे से हिलाएं जिससे की जो रोख ग्रसित बीज है और वो उपर तैरने लगेंगे और उसके बाद आप उन बीजो को निकाल दें और बचे होए बीजो को 2-3 बार साफ पानी से धोले उसके बाद उसमें 2 ग्राम परते लीटर पानी की दर से कारवेंटाजीम 50% WP जो की बाविस्ट्रीन के नाम से बजार में उपलब्ध है उसका गोल बनाकर बीजो को 24 गंटे तक उसमें रख ले और उसके बाद आप गिली पौसाला में बिजाई करें दूसरा आप बीज को आप ट्राइकोडर्मा हारजियानम 10 ग्राम परती किलो बीज की दर से भी आप बीज सोधन कर सकते हैं नरसरी में आप ट्राइकोडर्मा हारजियानम या सूरो मोनाज फ्लोरो सेंस का पाउडर 10 से 25 ग्राम परती बर्ग मीटर की दर से आप उसका छिटकाव करें और उसके बाद उसमें आप नरसरी लगाएं आप खेत की निगरानी करते रहें आप ध्यान रखें कि जब आप पौद निकाल रहे हैं तो जड़ उनकी तूटे नहीं पौपाई से पहले आप पौद सोधन कर सकते हैं पौद उपचार के लिए आप एक ग्राम पर्ती लीटर पानी की दर से कारवन डाजिम या नेटिवो जो कवक नासी है उसका आप गोल बनाकर पौद को बारा घंटे तक उसमें उसकी जड़ों को डुबोएं और उसके बाद आप उसकी रोपाई कर दे फसल की निगरानी करते रहें अगर आपको खेत में लक्षन दिखाई देते हैं और थोड़े से पौदों में ये लक्षन है तो आप ऐसे पौदों को निकाल सकते हैं